नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस वीडियो में इस वीडियो में हम लोग एनेम को लेकर नई अपडेट निकल कर आ रही है जो एनेम भाने हैं वो अपनी कौंसलिंग को मांग को लेकर सची वाला पहुचे हुए थे और मंतरी जी से भी मिले हैं तो क्या कुछ कहा गया है जिस तरीके से अब बयान आ रहे हैं जैसे कि स्वास्त मंतरी जी का ही हाली में बयान आये थे आप लोग के बहाली को लेकर तो तब से सारे जो कंडिडेट है 32,000 जो अब भारती है जो अपने कौंसलिंग का इंतिजार कर रहे हैं वे सारे कंडिडेट के मन में एकी बात है कि कब से स्टार्ट किये जाएंगे अगर सुरू किया जाता है तो कब से सुरू किये जाएंगे और इसी को लेकर पहुंचे हुए थे सची वाल है और वहां पर उसके बाद मंतरी जी से भी मुलाकात की और एनेम कौंसलिंग के मांग रखी है कि कब से बहाली की परकिरिया सुर नारे लगएंगे इन सारे चीजों को लेकर पोहूंचे हुए था और उसमें क्या कुछ कहा गया ओर अरुवी बहुत सारे जो सुर्जीत सर है और विश्यों​ कुछ वह पोहूंचे कर इतने दिनों में शुरू करेंगे या इस तरीके से परकिरिया स्टार्ट किया जाएगा उनके द्वारा सिर्फ समय बताया जा रहा है कि इतने मैंने बाद आप लोग की परकिरिया सुरू होंगे लेकिन कैसे क्या ये कुछ भी नहीं बताया जा रहा है इसको लेकर सारे जो कंडिडेट थे वो वहाँ पर बहुत सारे जो भी इनके लिए लीड कर रहे है सब तो नहीं आते हैं ये आपको भी पता है कि सारे कंडिडेट नहीं पहुंचते हैं जो इसको लीड कर रहे हैं जो इनके दो टीम में बते हुए यह है तो आपको पता है एक तो डारेक्ट काउंसिलिंग की मांग कर रहे हैं और उनके ही द्वारा कोट में जीत दर्ज भी मिले हैं हाई कोट में और एक दूसरा है क्वैलिफाई वाले अब भारती उसका भी अपना एक टीम है और वो लोग स कि में चौणकी शुरू किया जाएंगे ताकि प्रोसेस आगे कंटीन्यू किया जाए क्योंकि उस वजब से भी थोड़ा सा रुका हुआ है क्योंकि कुछ भी होता भी रहे तो उसमें बदलों हो सकते हैं क्योंकि Supreme Court में ये दिमामरा चल गया है तो एस्टे भी लगा सकता है पर किरिया पर रोक भी लगा सकता है ये बात भी ध्यान में रखिएगा और आप लोग अपनी तयारी को भी बरकरार रखें क्योंकि नई बहाली का भी 4-5-4 मेना में का रहा है कि बहाली करेंगे 120 दिन का सम बाता है आप गान्ट करके क्लास जोइन कर लीजिए इस नंबर पर कामट्रेक्ट करके आप क्लास जोइन कर सकते हैं तो आपको दिक्कते हो सकती है क्योंकि यस बार भाली जाहिदा संख्यान में आ रहे हैं से भी जैदा आपको पर्मनेंट भाली देखने को मिलने वाले हैं और बीटियसी एनम का कुछ भी इन्फॉर्मेशन आते हैं तो हम आपको बताते रहेंगे जैसे कि मंतरी जी से मिलने पहुंचे थे तो उनके द्वारा बोला गया कि इससे पहले स्वास मंतरी तेश्वी जी थ लेकिन सुरू कब किया जाता है इसके बहाली के पर के लिए ये देखने वाली बात होंगे और आगे की जो इन्फॉर्मेशन आएंगे तो हम आपको जरूर पहुंचा हैं बताएंगे और ऐसा नहीं कि यदि सची वाला है या मंतरी जी के पास जाते हैं तो सब एकी दिन में मिल जाते हैं वहाँ पर बार बार जाने पर हीं वहाँ पर कुछ बाते बन सकती है तो ये लोग फिर से पहुंचेंगे अपनी मांगे रखेंगे और भी इन्फॉर्मेशन उसके रिगार्डिंग आएंगे तो वह भी हम आपको बताएंगे और इसके लिए आप लोग चैनल क जरूर सब्सक्राइब करके रखें जिससे कि कोई भी इन्फॉर्मेशन आए तो वह आप तक सबसे पहले पहुंच सके तेंगे